नमस्कार दोस्तों, मैं रश्मि Puja Path Rashmi Ke Sath channel में आप सबका स्वागत है। तो आज मैं आप सबको बताने वाली कि खरमास की शुरुआत कब हो रही है और आपको खरमास में जिन्हें आप मलमास भी कहते हैं, तो आपको कौन सा काम करना है, कौन सा काम नहीं करना है। तो अगर मेरा वीडियो आप सबको पसंद आता है तो वीडियो को एक लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। पहली बार चैनल पे आए हैं तो चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब, ताकि आपको वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो माना जाता है कि साल में कुल बारह संक्रांति होती है। जब सूर्य ग्रह किसी राशि में प्रवेश करता है तो वह संक्रांति कहा कहलाती है। बारह संक्रांति में धनु और मीन संक्रांति काफ़ी खास होती है। ये संक्रांति होने पर अगली संक्रांति तक किसी तरह के भी मांगलिक कार्य जैसे मुंडन है, छेदन है, गृह प्रवेश है, विवाह है आदि की मनाही हो जाती है। आदि काम बिल्कुल भी वर्जित हो जाता है। साल में दो बार खरमास होते हैं। तो 16 दिसंबर 2022 को पड़ा है तो खरमास को अधिक मास या मलमास भी कहा जाता है। इस दौरान कोई भी काम नहीं किए जाते। खरमास की शुरुआत 16 दिसंबर 2022 से होने जा रही है। तो खरमास शुरू होने के बाद अगले 30 दिनों तक आपको कोई भी मांगलिक कार्य नहीं करना है। दे आप सुन रहे होंगे कि इसके बाद शादी के जो विवाह के तिथियाँ हैं वो बंद हो गई हैं। खरमास तब लगता है जब सूर्य धनु राशि में प्रवेश करता है, इसलिए इसे धनु खरमास भी कहा जाता है।
साथ ही इसे धनु संक्रांति भी कहा जाता है। खरमास का समापन आपको 14 जनवरी 2023 में मकर संक्रांति पर होगा। उस दिन से सारे शुभ काम प्रारंभ हो जाते हैं, क्योंकि उस दिन सूर्य मकर राशि में प्रवेश कर जाता है। तो आपको 30 दिनों तक कोई भी बिल्कुल मांगलिक कार्य नहीं करना, जैसे मुंडन करने वाले हो, गृह प्रवेश करने वाले हो, या फिर कोई आप व्रत चालू करने वाले हो, तो खरमास में आपको भी कोई व्रत भी प्रारंभ नहीं करना है। अगर आप कर रहे हो तो वो व्रत आप कंटिन्यू कर सकते हो, लेकिन कोई भी व्रत प्रारंभ नहीं करना है। खरमास में आप बताने वाली हूँ कि क्यों आपके कोई भी मांगलिक कार्य नहीं होते, कोई भी शुभ काम क्यों नहीं किया जाता है। तो जब सूर्य देव बृहस्पति राशि में प्रवेश करते हैं तो उनका बल बिल्कुल कमजोर हो जाता है। इस कारण से इस समय कोई भी मांगलिक कार्य नहीं किए जाते हैं। साल में दो बार खरमास लगता है, एक बार जब सूर्य धनु राशि में प्रवेश करता है तब, और दूसरा जब सूर्य मीन राशि में प्रवेश करता है। तो 16 दिसंबर से 14 जनवरी तक इस तरह खरमास लगने वाला है। तो खरमास का समय अब मैं आपको बताने वाली हूँ कि कब से कब तक खरमास है, कब तक मतलब मलमास भी जिसे कई लोग कहते हैं। तो खरमास की तिथि 16 दिसंबर से शुरू होकर 14 जनवरी तक चलेगी, जिस दिन संक्रांति है। तो संक्रांति के बाद ही आपके कोई भी मांगलिक या शुभ काम होंगे। तो 14 जनवरी को सूर्य मकर राशि में प्रवेश करेंगे तो उस दिन से सारे मांगलिक कार्य प्रारंभ कर दिए जाएंगे। अब आपको बताने वाली हूँ कि खरमास में कौन से कार्य आपको नहीं करने हैं। ध्यान से सुनिएगा, कौन से कार्य आपको नहीं करने हैं। तो पहला है, खरमास लगने के बाद विवाह जैसे मांगलिक कार्य बिल्कुल भी नहीं करते हैं।
इस समय निर्मित किए गए मकान सुख नहीं देते हैं, इसलिए गृह निर्माण भी वर्जित होता। मतलब आपको इस दौरान गृह निर्माण में मतलब आपको घर का बिल्कुल भी नींव नहीं रखनी, मतलब आप को कुछ भी शुरू नहीं करना। अगर आप शुरू कर चुके हो तो उसे कंटिन्यू कर सकते हो, लेकिन कोई भी काम शुरू नहीं करना है। इस समय नया कोई भी व्यवसाय भी आपको नहीं शुरू करना है, इसलिए नए व्यवसाय की भी शुरुआत इस समय वर्जित होती है, मतलब मनाही होती है। जिन कार्यों को आप लंबे समय तक चलाना है उनको भी इस समय रोक देना चाहिए। तो इस तरह से आपको मैंने बताया, मुंडन है, कंछेदन है, नामकरण है, मतलब किसी और बरहू संस्कार है, तो ये सारे काम भी इस समय बिल्कुल भी नहीं होते हैं। अगर आपने ये है कि मतलब आप बारह दिन का जो होता है, जैसे आपका बच्चे का बरहो बारह दिन वाला है, वो आप कर सकते हो, लेकिन ऐसा है कि आपको मतलब उस दिन उसका नामकरण करना, बच्चे का नाम रखना है या बच्चे का कोई शुभ काम करना है तो बिल्कुल भी मत करिएगा। तो जो मैं बता रही हूँ ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि इस तरह में आपको उसका शुभ लाभ न मिल करके उसका लाभ न मिलेगा और उससे आपको कुछ ना कुछ हानि अवश्य होगी, इसलिए इस समय ये काम आपको बिल्कुल भी नहीं करने हैं। तो अब मैं आपको बताऊंगी कि खरमास के दौरान आपको कौन-कौन से आप काम करिए। अभी तो मैंने बताया है कि आपको कौन से काम नहीं करने हैं। इस दौरान आपको पूजा पाठ में पूरा ध्यान लगाना है, जितना ज़्यादा हो सके आप पूजा पाठ करिए। लेकिन आप जैसे चाहते हैं कि कोई नया व्रत चालू करें, जैसे प्रदोष है, कोई भी शुक्रवार व्रत है, तो इस समय चालू मत करिए। अगर आप कर रहे हैं तो उसे बिल्कुल भी कंटिन्यू कर सकते हैं। खरमास में आपको कौन से कार्य करने हैं आप वो बता रही हूँ। खरमास के समय प्रेम विवाह या स्वयंवर किया जा सकता है, मतलब आपको प्रेम से आप विवाह मंदिर में करना चाहते हैं या स्वयंवर करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, बट आपको ऐसा विवाह नहीं करना जिसमें सारे लोग शामिल हों। इसके अलावा यह एक महीना महाधर्म दान जप तप आदि के लिए बहुत ही उत्तम माना जाता है। जितना ज़्यादा आप दान दे सके तो दान में आप खिचड़ी दान दे सकते हैं, इस समय आप अन्न का दान दे सकते हैं, कपड़ों का, ठंडी है तो कपड़ों का दान दे सकते हैं और खाने पीने के सामान का दान दे सकते हैं। उसके साथ जब तक मतलब आपको पूजा पाठ में बहुत ध्यान लगाना है। सीमांत, जात कर्म और अन्य प्राशन आदि कर्म पूर्व निश्चित है, अगर पहले से कुछ भी निश्चित है तो इस अवधि में किए जा सकते हैं। इसके अलावा खरमास के महीने में ब्राह्मण, गुरु गाय और साधु सन्यासियों की सेवा करना बहुत ही उत्तम माना जाता है कि आप कोई भी सन्यासी है, कोई भी साधु है, वो आपके घर में आए हैं, आप उन्हें खिलाइए, भोजन कराइए, गाय का दान दीजिए, गाय को भोजन कराइए, एक रोटी गाय के लिए अवश्य निकालिए। तो इस तरह से ये सारे काम, ब्राह्मण को भोजन कराइए, ब्राह्मण को बहुत सारी चीज़ें आप दान में दीजिए, तो ये बहुत ही शुभकारी माना जाता है। इसके साथ साथ खरमास के इस महीने में तीर्थ यात्रा करना, मतलब आपको धार्मिक स्थानों में जाना बहुत ही उत्तम माना जाता है कि आप वहाँ जाइए, पूजा पाठ करिए, दान पुण्य करिए, तो ये बहुत ही शुभ माना जाता है। तो इस तरह से मैंने बताया कि आपको खरमास कब से प्रारंभ हो रहा है, कौन से काम करने हैं, कौन से काम नहीं करने हैं। अब मैं आपको बताऊंगी कि खरमास की कथा क्या है। खरमास की कथा है कि जब सूर्यदेव अपने सात घोड़ों पर सवार होकर ब्रह्मांड का चक्कर लगा, तो इस परिक्रमा के दौरान सूर्य कहीं नहीं रुकते हैं, लेकिन रथ से जुड़े घोड़े विश्राम न मिलने के चलते थक जाते हैं। यह देख सूर्यदेव भावुक हो जाते हैं और घोड़ों को पानी पिलाने के लिए एक तालाब के पास ले जाते हैं। तभी सूर्यदेव को आभास होता है कि अगर रथ रुका तो अनर्थ हो जाएगा। सूर्यदेव तब तालाब के पास पहुंचते हैं तो उन्हें वहां दो खर अर्थात गधे दिखाई देते हैं। सूर्य अपने घोड़ों को पानी पीने के लिए तालाब पर छोड़ देते हैं और रथ से खर को जोड़ देते हैं। खर बड़ी मुश्किल से सूर्यदेव को रथ खींच पाते हैं। इस दौरान रथ की गति
इस दौरान रथ की गति हल्की पड़ गई। सूर्यदेव बड़ी मुश्किल में इस मास का चक्कर पूरा कर पाते हैं, लेकिन इस बीच उनके घोड़े विश्राम कर चुके होते हैं। अंततः सूर्य का रथ एक बार फिर अपनी गति पर लौट आता है। ऐसी मान्यताएं हैं कि इस हर साल खरमास में सूर्य के घोड़े आराम करते हैं। तो ये है खरमास से जुड़ी कथा और I hope आप सबको वीडियो पसंद आए। वीडियो पसंद लाइक शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।